नमस्कर दोस्तों आपका बहुत दूस्टों आज की सफ़रिश वीडियो में आजम बात करने में किस तरह से आप अपनी वर्डपरिस की वेबसरेड को कंट्री वाइस या तो लेंग्वेस वाइस बना सकतो अब जैके सब सबसे भिलिम बात करते कि आपकी वेबसरेड किस तरह से वर्क करेगी अगर कोई यूसर आपकी वेबसरेड इंडिया के अंदर एकसेस करेगा तो इसका हिंदी वर्जन ओपन होगा या तो इसका सब डोमेन ओपन होगा जिसके अंदर आपने आपकी हिंदी वर्जन की वेबसरेड होस्ट करके रखें और अगर आपकी बहार यान की यूस यूके साइना किसी भी कंट्री के अंदर एक्सेस करेगा तो ओटोमेटिकली जो इसका ग्लोबल वर्जन या तो इसका मेन डॉमेन ओपन होगा इसका मतलब कि इसका इंग्लिश वर्जन तो आज दा वीडियो देखते रिए आज के वीडियो कंदर मैं आप कोशिच करूगा कि किस तरह साप ऐसी वेबसेट बना सकता है वह भी वर्डप्रेस के साथ तो यह सब कुछ जानने के लिए वीडियो देखते रहे है अब दखिए एक्चुल वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि एक्चुली हम आज की वीडिय है आजम वर्क करेंगे एक ही डॉमेन पर और आपको एक ही डॉमेन के किस तरह से आप कंट्री वाइस बना सकतो इसके बारे में तो मेरे पांस एक वेबसेट है इसका नाम है क्वेशन.net यह इसका इंग्लिश वर्जन यानिकि इसका ग्लोबल वर्जन है इसके बाद मेरे प आप इसे चेक कर लिजिए यानि कि वेरिफाय कर लिजिए कि जो मैं आज की वडियो कंदर आपको सीखाने वाला हूँ वह वड़प्रेस के ऊपर सीखाने वाला हो ताकि आप आसानी से सीख सके कि किस तरह आप ऐसी वेबसेट बना सकते हैं अब देखिए आपने कहीं बार दे तो आपको वड़प्रेस का एकसेस तो आजके वड़वक अंदर जरूदनी पड़ेगी लेकिन आपके पांस आपके सीख पेनल यान के कंट्रोल पेनल का एकसेस होना जाए कंट्रोल पे नहीं तो आप अपनी जो फाइल को FTP के मुद्ध से एडिट कर सकते हो तो इसके अगर सीख पेनल में आपका वड़प्रेस इसलेशन है तो आपके लिए बहुती आसन होगा तो अब हम एक्षिल वडियो स्टार्ट करते हैं अब देखें यह वेबसाट है अब सबसे बेले मैं आपको बत रहता है कि देखें अगर कोई यूजर यह वेबसाट का मेन वर्ज आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक आर्टेकल की लिंक मिलेगी इस आर्टेकल की मुद्द से आपको यह सब कुछ करना है अब देखें इस आर्टेकल के अंदर में एक पावरफुल स्क्रीप आपको देखें रखें इसका आपको यूजर आपको एक भी प्रकर का क क्रीप होगी इसमें से आपको इसे कोपेश्ट करना है तो सबसे पिले देखिए मैंने आर्टिकल ओपन कर लिया इसके बाद हम इसे यहां पर रख देते हैं इसके बाद हमारा कंट्रोल पेनल और यह वेबसेट अब देखे जब हम इसे कंप्लेट करें तो इस डॉमिन को हम य करें से हो जबेखे से के यह सबल्में के देखे रहां तो दो दोनों की इंडेक्स फखने है सबसे ने करें का मिया का काम होगा कि आप इसका आप Index Base Edit कीजे तो देखे आपको देखे देगा Index.psp इससे अप एडिट मोड में open कीजे इसके अंदर आपको यह script करने हैं देखे आपको यह वाले script अब देखे आपको इससे स्टोडी मोडिफाई करने पड़ेगी इसके बाद आप इसका यूज कर सकते हैं अब देखे मैं आपको दिखाता हो दूसरा ब्राजर ओपन करते हैं अब वहां पर में एक VPN का यूज करता हो इसे हम एनेबल करते है और यहां पर हम रखते है यूज कंट्री आप अपने मुताबे किसी भी कंट्री को सिलेक कर सकते हो देखे अब हमने यूज कंट्री को सिलेक कर लिया अब हम देखे यह जो हमारे पास यहां पर जो एकसेस होगा वो यूज का एकसेस होगा तो सिंपली मैं आपको दिखाता ह देखिए यहां पर हम देखते हैं यह website को यहां से copy कर लेते हैं और इसके बाद हम यहां पर इसे paste कर देते हैं और इसके बाद हम test करेंगे अभी तो इसका global version open होगा इसके बाद मैं आपको अब लिखाएगा अब देखिए यहां पर मैंने विपियन का यूज करके रखा हैं तो क्या होगा कि देखिए मैं स्वेफड को रिप्रेश करूगा हमारा काम कंप्लेट होने के बाद तो ओटोमेडिकली ग्लोबर वर्जन में यान की में डोमेन में ट्रांसफर हो जाएगी त अब देखिए आपकी अंडर्स्टेनिंग के लिए यह कमेंट को यहां पर हम रिमू कर देते हैं ताकि आस्तानी से आप इसे समझो को कि यह कोड की इस तरह से वर्क करता है तो इसके बाद हम सेव कर लेते हैं एक बार आप अपनी वेफड को रिप्रेश कर लिजे इसके बा करना है कि इस स्क्रिप्ट की मदश से क्या होगा देखिए यहां पर साफ साफ लिखा कि यह वर्येबल के अंदर अगर इंडिया आता है तो देखिए आपको देखा कैस के अंदर की इंडिया तो क्या करना है आपको जैसे इंडिया होता है यह आई-पी के अंदर यानि कि इ बहुत सारे यूजर के पांस इस तरह का कोडिंग का नोरेज नहीं होता फिर भी अगर ऐसा आप बनाना चाहता हो तो सिपल आपको आपकी मिश्टेक ना हो आपकी वरियेबल लिखने में आपको स्क्रीप लिखने में अगर एक वन मिश्टेक करते हो तो आपकी वेबसाड आपको देख देख इसके बाद यह कोड यह कोपी करना है इसके बादी अजरिफोल को पेस्ट करना है इसके बाद और इसकत?"I क्लोस करना है देखिए काम हो चुका है इसके बाद आपको इसे सिंपली एक बार सेव करना है इसके बाद आपको यहां पर अब देखिए अब मैं क्या करूँ को इस यानि की इस वेफ्रेश करूगा तो ओटोमेटिकली यह हिंदी वर्जन में जो ट्रांसलेट हो जाएगी दे मैं मैं यहां होगाना हिए कृश्यों वेफ्रेश कर रहा है उड़ाला है मैं आपको देखाता हूँ इसे open करके और देखिए यह complete open होगी क्योंकि यहाँ पर क्या है अभी हमने वेफ्लेट open कि है वो यूएस के अंदर यान की इंडिया के बाहर तो आपको देखा देगा कि इंग्लीश वर्जन देखिए आपको यहाँ पर देखा देगा लेकिन अब ह हमें हमें अपको करना है अब देखाता हूँ अब देखाते हमने वेफ्लेट को रिफर में आधर हमें डालियोगों कि इंड्गा Ohh तो आपको करना कुछ भी नहीं है, इसके बाद आपको जाना पड़ेगा फायल मेलेसर में वहां जाकर आपको Hindi version और Hindi version की Index file आपको open करना है देखें से आप Edit बूट में open करना है इसके बाद देखें यहाँ पे अपने जो script लिखे है वो same script आपको इसे यहां से यह complete index file को यहां से अब कोफी कीज़े इसके बाद आपकी हिंदी वर्जन के index file में आपको control यह है इसके बाद पेश्ट करना है इसके बाद आपको एक बार save कर लिज़े ताकि आपका code यहां से इंडिया के नीचे देखिए यहां पेश्ट कर दीज़े इसके बाद देखिए आपको यह line को यहां से cut करना है और इसके बाद आपको default case के अंदर पेश्ट करना है और यहां पर आपको क्या करना है कि यहां पर आपको कहीं देना कि इसका main version में आर्टी डारेक्ट हो जाए यान कि देखिए question.net इसके बाद आपको सेव कर लेजे अब देखिए सबसे पहले आप समझे देखिए आपको आपको को समल आब में देखिए आपको द आपको इसके main वरियंपकर में आपको ट्रांसलेट करना है यान की transfer करना है तो simple logic के सबसे पहले आप अच्छी तरशी से understand कर लिए ताकि आपको समझ में आ जाए अब देखे दोनों आपको देखे दागा दोनों की index फैल में आपको से हम work करना है लेकि थोड़ा आपको changes करना है अब देखे हमने दोनों के अंदर कर दिया इसके बाद देखे अब आपको पता चलेगा कि अगर में US के अंदर UK के अंदर चाइना के अंदर अगर में हिंदी version access करने की कोशिश करता हूँ तो क्या होगा automatically इसका main version transfer यान की open हो जा होगा तो क्या होगा automatically इसका global version यान की English version open हो जाएगा देखे हम इसे refresh कर लेते हैं ताकि आपको पता चले देखे हैं क्या हुआ होगा automatically जो इसका English version open हो गया अब हम सिंपल अंडरेस्टेंड कर लेते हैं देखे मैं आपको सबसे बेले अब हम करन्टी चैंस कर दे रहे हैं करन्टी मैंने सूस करकर रखाया यूएस इसके बाद हम सूस कर लेते हैं यहां से नेधर लेंड इसके बाद इसे और नेधर लें करने जाने कि इसका English version open हो जाएगा देखे आपको देखा देखा देगा हो गया question.net तो क्या हुआ यह automatically जो अगर इंडिया के बाहर से कोई access करेगा आपका हिंदी वर्जन तो हो जाएगा अब देखे मैं आपको दखाता हूँ इंडिया के अंदर क्या होता है यह ब्रावजर ओपन है इसके अंदर मैं ने वीपियन को एनेबल नहीं किया तो क्या होगा कि देखे मैं दो यहां से क्लोज कर देता हूँ इसके बाद आपको अच्छी जरा से समझ अब देखे क्या होगा है और आपको इसके अंदर आएगा कि यह जो दो हिंदी वर्जन अब देखे हैं इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि यह किस तरह से वर्क करता है तो देखे आपको यहां पर देखे देगा ओटोमेटिक लिए ट्रांसफर हो गया इसके बाद यहां पर लिखा है दो हिंदी वर्जन अब देखे सिंपल लोजिक है इसे जो इसे इजी कोड के अंदर आप इससे नहीं कर सकता है कि यह जितना बनी इतना इजी लेंगोज में मैंने आपको सीखाना की कोशित की कि आप किस तरह से कर सकतो अब देखे मैंने यह जो स्क्रीब है वह एक मेजिकल स्क्रीब है इसके अंदर आप कुछ भी कर सकतो देखे मैं आपको बहले बताए सरे अगर आपको ऐसा करना है कि कंटिवाइस या तो इसके अंदर आप स्टे सबसे पहले हम वेफर को ओपन करेंगे इंडिया के अंदर इसके बाद में आपको इसके अंदर VPN यूज़ करके किसी भी करणटी के अंदर एक्सेस करके दिखाऊंगा ताकि आपको आजतानी से पता चले कि यह दो हमारे स्क्रीप है वह सक्सेस्फुली वर्क करता है किसी भी ृप्रकर का प्रोब्लम नहीं है तो देखें ब्रावजर ओपन हो चुका है currently सबसे पहले में आपको देखाता हो देखें हम उपन करते हैं गूगल अपन कर लेता है गूगल तो देखें हम सबसेस्फ्ट फुपन हो चुका कि आपको यहां पर नीचे देखा कि यह गूगल कहां पर open है आपको देखा इंडिया तो अब हम क्या करेंगे simply हम जाएंगे निया विंडो में वहाँ पर open करेंगे इसका यानकि हमारे वेफर का global version तो सबसे देखिए question.net और इसके करेंगे अब देखिए मैंने लिख लिए इसका इंग्लिश वर्जन question.net मैंने एंटर प्रेस कर दिया अब क्या हूआ automatically इसका हिंदी वर्जन open होगे देखिए आपको देखिए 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 क्योंकि ये इंडिया के अंदर हमने इस वेफर को access किया है इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ दूसरी करंटी को select करके तो simply में हमारे ब्रावजर में से VPN को enable कर दोगा और इसके अंदर हम इस बार कोई और करेंगे इसके मैं आपको सिलेक करनटी इसके बाद हम सिलेक करेंगे सिंगपूर और इसके बाद सिंगापूर कर दिया इसके बाद simply फिर से हम open करेंगे गूगल का ताकि आपको पता चले किस तरह से यह जो स्क्रीप वर्क करती है अब देखे मैंने गूगल ओपन कर लिए गूगल तो आपको जूड नहीं बोलेगा देखे आपको नीचे देखे देगा सिंगापूर अब क्या होगा कि देखे अगर मैं जो आउट उप इंडिया देखे आपको अगर इंडिया के बाहर कुऑ इसका ग्लोबाल वरजन एकस्सर करेगा तो यहां नहीं क्यों होगा और इंडिया के बाहर को इसका ऐंग्ली अजन लॉज लेकिन अब रिक् derived यूजर अगर इसका हिंदी वर्जिन एक्सेस करने की कोश्च अगर इंडिया से बाहर से देखें मैं दिखाता हूँ हिंदी.question.net इसके बाद आंटरप्रेस करते हैं तो क्या होगा यह एक्सेस नहीं होगा और ओटोमेटिकली इसके मेन वर्जिन में ट्रांस्टर हो देगा आपको देखें की ओटोमेटिकली इसका इंग्स वर्जिन ही ओपन हो रहा है तो इस तरह से आप उपनी वर्डप्रेस की वेबसेट के अंदर आप वड़ीर वर्टेश की वेबसेट को कंट्री वास बना सकतो इसके बाद अगर आपको ऐसा करना है कि आपको गूगल ट्रां होगा कि किस तरह से आप अपनी वर्डपरिस की वेप्सन को करन्टी वाइस यह तो लेंग्विज वाइस बना सकता हूं तो आशारक्तु कि आपको बहुत ही प्वासंद आए तो वीडियो को लाइक हो शेयर कर दिजिए चाहतों समर्शने को सब करता कि आपको ऐसे हेलफूल वीडियो मिलते रहे थांक्यू प्रोशन दिश्व वीडियो